hello friends तो आज की recipe है chukandar ka halwa। तो आज हमने बनाया है chukandar ka halwa। बहुत ही easy स्टाइल में हमने बनाया है। तो जैसे कि आज वैलेंटाइन डे है तो इसके लिए हमने आज बनाया है chukandar ka halwa। क्योंकि वैलेंटाइन डे पे रेड होता है तो रेड ही हम बनाएँगे chukandar ka halwa। तो देखिए कैसे बनाना है। इससे ये हमने अच्छे से वॉश करके इसको छील लिया है और अब हम इसको कट कर लेंगे चाकू से। इसको कट करने के बाद हम इसको मिक्सी में पीस लेंगे। आप चाहे तो इसको जूसर ग्राइंडर में भी पीस सकते हैं, लेकिन मैं इसको मिक्सी में पीसूँगी। तो ये देखिए मैंने यहाँ पे कट कर लिया था और अब मैं इसको मिक्सी में पीस लूँगी। तो चलिए शुरू करते हैं। ये देखिए यहाँ पे ये कट हो चुका था, मैंने इसको मिक्सी में पीस लिया है। तो अब मैं लूँगी एक कढ़ाई। ये देखिए इसको मैंने इसमें डाल दिया है, एक बड़े भगोने में मैंने इसको सारा पीस के डाल दिया था। अब मैं इसको गैस पे ले जाऊंगी। तो चलिए शुरू करते हैं। हमने गैस ऑन कर ली है और ले लिया एक पैन। पैन को पहले हम थोड़ा सुखा लेंगे। पैन थोड़ा मेरा गीला था, तो ये देखिए इसमें पानी आपको दिख रहा होगा। अब ये पानी सूख जाएगा इसमें, तो फिर हम इसमें डाल देंगे अपना ये पिसा हुआ चुकंदर। तो ये देखिए ये पिसा हुआ चुकंदर इसमें डल गया है। अब मैं इसको जब तक भूनूंगी जब तक ये पानी, तो जब तक ये पानी नहीं सूख जाएगा तब तक हम इसको हिलाते जाएंगे और इसका पानी अच्छे से सुखाएंगे। जैसे हम गाजर को हलवा बनाने के लिए उसका पहले पूरा पानी सोखते हैं, ऐसे ही हमको चुकंदर का भी पहले पूरा पानी सोख लेना है। इसका ज़्यादा पानी नहीं निकलता है, लेकिन इसको हमने अच्छे से पहले इसका पानी जो है वो ख़त्म करेंगे, फिर ही इसमें दूसरा इंग्रेडिएंट्स ऐड करेंगे। तो ये देखिए यहाँ पे पानी सूखते जा रहा है और हम इसको हिलाते जाएंगे। तो ये देखिए यहाँ पे पानी सूख चुका है। तो अब मैं इसमें ऐड कर दूँगी शुगर। तो अगर आप चाहें तो इसको शुगर इसमें अवॉइड कर सकते हैं और आप इसको ऐसे ही खा सकते हैं, लेकिन थोड़ा मीठा होना ज़रूरी है। तो हम इसमें थोड़ा सा मीठा डाल देंगे। ज़्यादा नहीं डाला मैंने, सिर्फ आधे कटोरी मीठा डाला है। और मैंने यहाँ पे आधा किलो चुकंदर लिए थे। तो ये देखिए इसको हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो चीनी अपना पानी छोड़ देगी और उस पानी को भी हम इसको इसमें सुखाएंगे। अगर आप चाहें तो चीनी पीस कर भी डाल सकते हैं। मैंने चीनी ऐसे ही डाल दी है क्योंकि अभी हमने इसको भूनना है और भूनने में चीनी अपने आप लिक्विड रूप ले लेगी। तो ये देखिए चीनी ने अपना पानी छोड़ दिया है और ये इसमें साफ दिखाई दे रहा है। तो इसमें अब मैं डाल दूँगी एक चम्मच देसी घी। देसी घी से क्या होगा, ये चिपकेगा नहीं आपकी कढ़ाई के साथ, पैन के साथ चिपकेगा नहीं और ये आसानी से हिलता रहेगा। तो ये देखिए इसको हम अच्छे से हिलाते जाएंगे और कलर देखिए इसका कितना अच्छा आ रहा है। तो ये देखिए चुकंदर सेहत के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद होता है। इससे खून की कमी जो होती है वो पूरी होती है। अगर आप खून तो ये देखिए, ये इसमें ये सोखने लग गया है। अगर आप में खून की कमी है तो आप रोज़ एक चुकंदर खाइए तो पंद्रह दिन में ही आपके शरीर की जो खून की कमी है वो पूरी हो जाएगी। तो चलिए अब हम इसमें डाल देंगे खोया। यहाँ पे हमने खोया यूज़ किया, आप इसकी जगह चाहें तो दूध यूज़ कर सकते हैं, लेकिन मैंने यहाँ पे खोया यूज़ किया है क्योंकि खोया घर में पड़ा हुआ था तो मैंने सोचा इसमें यूज़ कर लेते हैं, इसलिए मैंने इसमें दूध ऐड नहीं किया। आप चाहें तो खोए की जगह पे एक गिलास दूध ऐड कर सकते हैं और आपको जब तक दूध सूख ना जाए तब तक उसको हल्का हल्का हिलाते जाना है ताकि वो दूध उसमें अच्छे से सूख जाए। तो मैंने यहाँ पे यूज़ कर लिया है खोया। तो अब जब तक खोया इसमें अच्छे से मिक्स नहीं हो जाएगा तब तक मैं इसको हिलाती जाऊँगी, क्योंकि अब हम इसको रुक जाएंगे तो ये चिपक जाएगा और ये जल जाएगा, इसलिए हमको इसको हल्के हाथ से हिलाते जाना है ताकि ये अच्छे से पक जाए। तो ये देखिए, ये तो ये देखिए ये बन के रेडी हो गया है। तो कैसी लगी आपको मेरी रेसिपी कमेंट कीजिएगा। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। तब अगली वीडियो में मिलेंगे, तब तक के लिए बाय बाय।